हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले अगर आप यूज़ करें Axis Bank का Credit Card तो आप दोस्तों Credit Card से भी लोन ले सकते हैं, वो भी बिना किसी डॉक्यूमेंट के और एक लो इंटरेस्ट रेट पे। दोस्तों इस वीडियो में मैंने ढाई लाख रुपए का लोन लिया है, उसकी सारी मैंने स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताई है कौन कौन से आपको चार्जेस पे करना है, वो सारी डिटेल मैंने इस वीडियो में कवर की। इस वीडियो में लास्ट तक बनेगा। वीडियो अच्छा लगे जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही इस बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जितने भी वीडियो अपलोड करूँगा आपको डायरेक्ट नोटिफिकेशन मिलेगा, सबसे उनको देख सकेंगे। दोस्तों बिना टाइम वेस्ट वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है, प्ले स्टोर जाके वहाँ से एक्सिस मोबाइल ऐप आपको इंस्टॉल कर लेना अगर आपके फ़ोन में इंस्टॉल नहीं है, और आपका Credit Card यहाँ पर रजिस्टर कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पे जैसे आप लॉगिन करेंगे तो आपके जो Axis Bank से रिलेटेड जो भी Credit Card है वो सारी यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी। मेरे पास में यहाँ पे Axis Bank के तीन Credit Card हैं, तो टोटल जो लिमिट है मेरी यहाँ पे दो लाख के लगभग में है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारी लिस्ट आ जाएगी। दोस्तों जो लोन का मुझे ऑफर मिला है ये मेरे पास में Axis Bank का Flipkart Credit Card है, आप भी चेक कर सकते हैं और Flipkart पर जाके वहाँ भी चेक कर सकते हैं। आपको अगर ये लोन Axis Bank के Flipkart Credit Card पर अगर मिल रहा है, Flipkart ऐप पर जाके वहाँ पर भी चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। मुझे दोस्तों यहाँ पे जो ऑफ़र मिला है चार लाख छियासी हज़ार रुपये के लगभग में मिला है, तो आप यहाँ पे चेक कर लेंगे तो आपको यहाँ पे अमाउंट पता चल जाएगा। लोन के लिए टैप करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको loan instantly with zero document, यानी कि आपको यहाँ पे कोई डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं है। मेरे Credit Card की लिमिट दो लाख है, लेकिन यहाँ पे लोन में इससे ज़्यादा ले सकता हूँ। आप भी यहाँ पे अगर आपको यहाँ पे ऑफर मिल रहा है तो आप भी ले सकते हैं। इस लोन को अप्लाई करने पर आपके Credit Card की जो लिमिट है वो ब्लॉक नहीं होगी। दोस्तों लोन के लिए अवेल नाउ पे आपको यहाँ पे टैप कर लेना है। टैप करने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे अप्लाई फॉर instant loan के लिए आपको सिंपली तीन स्टेप फॉलो करना रहेगी। दोस्तों फर्स्ट आपको यहाँ पे अमाउंट सिलेक्ट कर लेना है, कितना आपको यहाँ पे लोन लेना है, जितना आपके अमाउंट यहाँ पे शो हो रहा है मैक्सिमम वो भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे दोस्तों चार लाख छियासी हज़ार में से ढाई लाख रुपए यहाँ पे लोन लेने वाला हूँ, तो मैं यहाँ पे ढाई लाख सिलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ढाई लाख रुपए यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद टाइम पीरियड सिलेक्ट कर लेंगे नीचे में, जैसे मैंने यहाँ पे अड़तालीस मंथ के लिए यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। इस टाइप से आप भी सिलेक्ट कर सकते हैं। नीचे में आप देख सकते हैं इंटरेस्ट रेट यहाँ पे चौदह परसेंट के लगभग में, जो कि ठीक है, मीडियम है, ज़्यादा भी नहीं है और कम भी नहीं है। ई एम आई यहाँ पे दोस्तों छः हज़ार आठ सौ रुपये के लगभग में यहाँ पे बन रही है और प्रोसेसिंग फ़ीस आपको दोस्तों यहाँ पे लगेगी टू परसेंट। जो भी आपका अमाउंट सिलेक्ट करें उसका टू परसेंट यहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ी प्लस अट्ठारह परसेंट जी एस टी रहेगा। और एक एक्स्ट्रा चार्जेस रहेगा दोस्तों यहाँ पे जो आपकी ई एम आई रहेगी उसमें जो इंटरेस्ट है उस पर भी अट्ठारह परसेंट आपको जी एस टी देना रहेगा। दोस्तों लोन के लिए आपको यहाँ पे आपको अकाउंट डिटेल आपको यहाँ पे फिल कर लेना है, जिस अकाउंट में आपको ये अमाउंट चाहिए वो अकाउंट लिख लेना है और वैलिडेट कर देना है यहाँ पे अकाउंट। तो आपके अकाउंट में यहाँ पे एक रुपया डिपॉजिट होगा और यहाँ पे आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगी। तो हमारी यहाँ पे सेकंड प्रोसेस भी कंप्लीट हो जाएगी। अब यहाँ पे टर्म कंडीशन बॉक्स पे आप टैप कर देना है। थर्ड प्रोसेस है दोस्तों, आपके जो मोबाइल है एक्सिस मोबाइल ऐप पे जो आपने एम पिन सेट किया है वो आपको लिखना है। लिखते आप यहाँ पे प्रोसेस करेंगे तो यहाँ पे आपके लोन की समरी आ जाएगी और यहाँ पे लोन की प्रोसेस हो जाएगी।
लोन प्रोसेस के बाद में एक वीक के अंदर में दोस्तों ये अमाउंट आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। इसके बाद में दोस्तों जब भी आपका फर्स्ट बिल जनरेट होगा उसमें आपको पहला तो आपको एक ईएमआई रहेगी। ईएमआई के बाद में फर्स्ट टाइम आपको प्रोसेसिंग फ़ीस रहेगी। प्रोसेसिंग फ़ीस में भी अट्ठारह परसेंट जी रहेगा। साथ में दोस्तों थर्ड आपको जो एक्स्ट्रा चार्जेस रहेगा, जो आपकी ईएमआई जैसे छः हज़ार आठ सौ मेरी ईएमआई है, उसमें जो इंटरेस्ट है उस पर भी अट्ठारह परसेंट जी रहेगा। इस टाइप से आपका पूरा बिल बन के आएगा, उसमें ये सारी डिटेल रहेगी। जब भी आपका बिल जनरेट होगा उसके ड्यू डेट तक आप अपने बिल को पे कर देंगे तो आपका यहाँ पर लोन की जो ईएमआई वो भी पे हो जाएगी। तो इस टाइप से इजीली आप पे कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी सारी जानकारी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया जरूर लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।